वन मोर थिंग गाइस, ये चैप्टर, ये टॉपिक, इस चैप्टर का ये टॉपिक सिर्फ आपका इसी ग्रेड में इंपॉर्टेंट नहीं है, ये आपका हायर ग्रेड्स में भी इंपॉर्टेंट है। जब आप आ, बाकी के चैप्टर्स पढ़ोगे, जैसे आपका ट्राइंगल्स हो गया, क्वाड्रिलेटरल्स हो गया, सर्कल्स हो गया, या अगर मैं कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल की बात करूं तो आपको अगर ए लेफ्ट साइड में है तो सिर्फ और सिर्फ लेफ्ट साइड के एंगल देखने हैं। एंगल्स क्या होते हैं, इनको हम कभी कभार angles on the same side of transversal भी बोलते हैं। अब ये इसका कन्वर्स है, कन्वर्स यानी कि इसका उल्टा है कि अगर कॉरेस्पॉन्डिंग Angles इक्वल है तो दोनों लाइंस पैरेलल है। हेलो माय आयोटास, मेरा नाम है कुलदीप भंडारी और प्यार से बच्चे मुझे कुल्लू भैया के नाम से भी जानते हैं। एंड आज के इस सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं Lines and Angles के सेशन नंबर टू की, जिसमें हम लोग Lines and Angles का एक सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, which is parallel lines and transversal. इस चैप्टर के मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चंस आपको इसी टॉपिक से देखने को मिलेंगे, तो आज का ये टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सेशन को एंड तक जरूर देखना क्योंकि लगभग हर एक टाइप का सवाल मैं यहां पे कवर करवाने वाला हूं। वन मोर थिंग गाइस, ये चैप्टर, ये टॉपिक, इस चैप्टर का ये टॉपिक सिर्फ आपका इसी ग्रेड में इंपॉर्टेंट नहीं है, ये आपका हायर ग्रेड्स में भी इंपॉर्टेंट है। जब आप आ, बाकी के चैप्टर्स पढ़ोगे, जैसे आपका ट्राइंगल्स हो गया, क्वाड्रिलेटरल्स हो गया, सर्कल्स हो गया, या क्लास टेंथ का जब आप ट्राइंगल्स या सर्कल ज्योमेट्री का कोई भी चैप्टर पढ़ते हो या फिर किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में जाते हो तो वहां पे वो कॉरेस्पॉन्डिंग Angles, ऑल्टरनेट Angles, इनसे क्वेश्चन जरूर पूछेगा। तो ये चैप्टर का ये टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मेक श्योर इसको अच्छे से सीखना एंड uh, फिर धूम मचाना। तो यस गाइज, बाकी तो आपको पता ही है क्या करना है। अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं किया तो लाइक कर दो, शेयर कर दो दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि सही टाइम पे एक रेलेवेंट जानकारी आप लोगों को मिल सके। ठीक है भैया, चल अब यार सबसे पहले अगर हम बात करें, मैंने लास्ट क्लास में आप लोगों को एक होमवर्क दिया था, आई होप आप लोगों ने किया होगा, है ना। लास्ट क्लास का हमारा टॉपिक था जो जिसपे हमने क्वेश्चंस किए थे, vertically opposite angles, linear pair angles, उनके बेसिस पे हमने कुछ क्वेश्चंस किए थे। तो एक क्वेश्चन मैंने आप लोगों को दिया था कि अगर एंगल ए और एंगल बी का रेशियो, ये दो एंगल से बेटा, इन दोनों एंगल्स का रेशियो आपको दिया गया है, ये वाला एंगल आपको दिया गया है 90 डिग्री, और इन दोनों एंगल्स का रेशियो अगर टू रेशियो थ्री है तो एंगल सी की वैल्यू निकालो। तो आपको पता है यार, कभी भी अगर एंगल्स का रेशियो होता है A ratio B, angle A ratio B, ये अगर आपको दिया गया है टू रेशो थ्री, तो आगे वाला आगे वाले के बराबर होगा, पीछे वाला पीछे वाले के बराबर होगा। ए का वैल्यू आ जाएगा आपके पास टू एक्स, ए का वैल्यू आ जाएगा आपके पास टू एक्स और बी का वैल्यू आ जाएगा आपके पास कितना बेटा, थ्री एक्स। ए का वैल्यू आपके पास आ जाएगा टू एक्स और बी का वैल्यू आपके पास आ जाएगा कितना, थ्री एक्स आ जाएगा। ठीक है, अब अगर मैं अपने इन तीनों एंगल्स को ऐड करूं ए बी और 90 डिग्री, अब अगर मैं अपने इन तीनों एंगल्स को ऐड करूं ए बी और 90 डिग्री, तो इन तीनों का जो सम होगा वो कितना हो जाएगा बेटा, 180 डिग्री के बराबर हो जाएगा। एंगल ए का वैल्यू कितना है आपके पास, 2x है, एंगल बी का वैल्यू आपके पास कितना है, 3x है, plus 90 is equals to 180 degree.
अगर मैं 90 को उधर शिफ्ट कर दूं तो 2x प्लस थ्री एक्स कितना हो जाएगा, 5x is equals to one eighty minus ninety, यानी कि 90 बच जाएगा। तो 5 से इसको कैंसिल कर दो, x का वैल्यू आप लोगों के पास आ जाएगा कितना, एटीन फाइव जा नाइनटी। तो x का वैल्यू आप लोगों ने निकाल दिया बेटा कितना, 18। लेकिन क्या आपको x निकालना था? x नहीं निकालना था, आपको तो c निकालना था। तो c की वैल्यू क्या होगी, c की वैल्यू क्या होगी? देखो बहुत सारे तरीके इसको करने के, अलग-अलग तरीके हैं। एक तरीका जो आसान सा और अच्छा भी है, इससे आपको कॉन्सेप्ट की और थोड़ी समझ होगी। यहां पे है आपका एंगल C, ये है ए ओ बी और ये है आपके पास एम ओ एन, है ना। अब बेटा ये दो स्ट्रेट लाइंस है, तो ये दोनों के दोनों एंगल, ये दोनों के दोनों एंगल वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स होंगे, यानी M O B, angle M O B जो होगा वो किसके बराबर होगा, एंगल सी के बराबर होगा। और ये एम ओ बी जो है बीच में ऐसा कटा हुआ है, इधर 90 डिग्री है, इधर ए है, तो एम ओ बी जो है वो ए प्लस 90 डिग्री के बराबर है, जो कि बराबर है एंगल सी के। ए कितना है बेटा आपके पास, ए कितना है आपके पास two x plus ninety degree is equals to angle C. Two into x, x की वैल्यू कितनी है 18 है, plus ninety is equals to angle C, और अट्ठारह, एटीन इंटू टू कितना हो जाएगा thirty six plus ninety is equals to angle C, छः नौ और तीन बारह, एक सौ छब्बीस डिग्री। तो ये आप लोगों के पास एंगल सी का वैल्यू रहेगा। <coughs> ठीक है भाई, चलो आ जाओ। अब एक और सवाल है, है ना, एक और सवाल है, जस्ट टू रिकैप द पिछले वाले क्लास का कॉन्सेप्ट, उसके बाद हम लोग पैरेलल लाइंस के कॉन्सेप्ट्स को सीखेंगे। बहुत बढ़िया सवाल है। The measure of an angle is 5 time its complement, then the angle का वैल्यू कितना होगा। कह रहा है कि भैया एक एंगल जो है वो अपने किसी दूसरे एंगल, अपने ही एंगल के कॉम्प्लीमेंट के 5 टाइम्स है। अब कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट क्या होता है? देखो आपने कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स पढ़े हैं, कॉम्प्लीमेंट क्या होता है? कॉम्प्लीमेंट होता है बेटा क्या, कॉम्प्लीमेंट होता है कि मान लो अगर कोई एंगल है, मान लो कोई एंगल है 50, तो इसका कॉम्प्लीमेंट्री एंगल क्या होगा? कॉम्प्लीमेंट्री एंगल हो जाएगा 90 माइनस पचास, 90 माइनस पचास यानी कि 40, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स ऐसे दो एंगल्स होते हैं जिनका सम 90 डिग्री हो। तो 50 का कॉम्प्लीमेंट एंगल क्या हो जाएगा बेटा 90 माइनस पचास। ऐसे ही कोई एंगल है 60, इसका कॉम्प्लीमेंट्री एंगल क्या हो जाएगा 90 माइनस साठ यानी कि 30। तो अगर कोई एंगल है x, इसका कॉम्प्लीमेंट्री एंगल क्या हो जाएगा 90 माइनस एक्स। तो वही चीज है कि मान लो कोई एंगल है x, उस कॉम्प्लीमेंट्री एंगल कितना हो जाएगा 90 माइनस एक्स, और इसने बोला है कि जो एंगल है अपने ही कॉम्प्लीमेंट्री एंगल के 5 गुना है।
तो बस नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, चार सौ पचास माइनस फाइव एक्स, तो ये इधर भेजोगे six x is equals to चार सौ पचास, तो एक्स का वैल्यू आ जाएगा चार सौ पचास अपॉन छः, काटोगे तीन से तीन दूनी, काटोगे इसको तीन से तो ये हो जाएगा आपके पास वन फाइव जीरो, तो सेवेंटी फाइव आ जाएगा आपके पास। तो x is equals to seventy five degree, x is equals to seventy five degree. ठीक है जी, ठीक है भाई। चलो अब बात करते हैं यार Transversal और Parallel Lines की। मतलब समझो सबसे पहले क्या मतलब होता है Transversal का, या फिर लाइंस के बारे में हमने लास्ट सेशन में भी सीखा था। देखो लास्ट सेशन में मैंने आपको बताया था कि एक लाइन ये है, एक लाइन ये है, इन दोनों अगर ये दोनों लाइन आगे एक्सटेंड करने पे भी कभी मीट ना करे तो इनको बोला जाता है Parallel Lines बोला जाता है। और ये अगर आगे एक्सटेंड करूंगा मीट करेंगे तो ये क्या है, इंटरसेक्टिंग लाइंस है। अब Transversal क्या होता है? Transversal होता है कि जो दो लाइंस को काटे, जो दो लाइंस को काटे, चाहे आपके पास Parallel Lines हो चाहे आपके पास नॉन Parallel Lines हो, लेकिन अगर इन दो लाइंस को कोई लाइन काट रहा है, दो या तीन लाइंस, तीन भी हो जाती है कभी कभार, चार भी हो जाती है कभी कभार, इन लाइंस को अगर कोई काट रहा है तो उसे बोला जाता है Transversal, Transversal. ठीक है भैया, चलो अब Parallel Lines और ट्रांसवर्सल्स के बीच में क्या रिलेशन होता है उसको समझते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, तो पांच से दस मिनट कृपया करके यहां पे ध्यान देना। कहता है क्या कि भैया मान लो आपके पास दो Parallel Lines है, मान लो आपके पास ये दो Parallel Lines है, ये दो Parallel Lines है, ये दो Parallel Lines है। अब इन दोनों Parallel Lines को, इन दोनों Parallel Lines को अगर हम इस तरीके से काटें, इन दोनों Parallel Lines को अगर हम इस तरीके से काटे तो ये क्या है, ये Transversal है। ये क्या है, ये Transversal है। अब इस Transversal ने ना, इस Transversal ने इन दो लाइंस के साथ कुछ Angles बनाए हैं, कुछ Angles बनाए हैं। तो यहां पे अगर आप देखोगे ये आपके पास एंगल ए है, इसको एंगल ए मान लेते हैं, इसको एंगल बी मान लेते हैं, इसको एंगल सी मान लेते हैं बेटा, इसको एंगल डी मान लेते हैं। ऐसे ही यहां पे भी एंगल बने हैं एक्स वाई डब्ल्यू जेड। ठीक है, तो ये टोटल कितने Angles बन गए बेटा, आठ Angles बन गए, चार ऊपर चार नीचे। भैया क्या Transversal नॉन Parallel Lines के साथ भी एंगल बनाता है? बिल्कुल बनाता है। ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, ये ई है, ये एफ है, ये जी है, ये एच है, है ना। इस तरीके से एंगल बनाए। तो Transversal ने कुछ Angles बनाए, चाहे वो आपका पैरेलल लाइन हो या नॉन Parallel लाइन हो, लेकिन पैरेलल लाइन में कुछ खास चीजें हैं, कुछ खास चीजें हैं। और वो खास चीजें क्या है, वो खास चीजें क्या है, सबसे पहले, सबसे पहले तो आप अपने इन Angles को कैटेगराइज करो, कैटेगराइज करो एक्सटीरियर और इंटीरियर Angles में, एक्सटीरियर angles, exterior angles में, एक्सटीरियर और इंटीरियर Angles में, एक्सटीरियर और इंटीरियर Angles में, एक्सटीरियर क्या है? A B W Z. Exterior यानी कि जो बाहर की तरफ है, जो अंदर नहीं है। ये देखो ये बाहर है ना, ये दोनों, दोनों साइड से बाहर है। तो एक्सटीरियर Angles कौन कौन से हैं? ए है, बी है, डब्ल्यू है और जेड है। ये आपके एक्सटीरियर एंगल है, ठीक है भैया। और कुछ Angles हैं बेटा आपके पास इंटीरियर Angles, इंटीरियर Angles है ना, ये आपके इंटीरियर Angles हैं। कौन से आपके इंटीरियर Angles हैं? सी डी एक्स और Y, C D X Y, ये आपके क्या है बेटा? ये आपके इंटीरियर Angles है। अच्छा ठीक है भैया, अब आगे बताओ कुछ, आगे बताओ कुछ, ठीक है। अब आपके पास एक और सबसे इंपॉर्टेंट जो आपने सुना भी होगा, corresponding angles, corresponding angles, corresponding angles का कॉन्सेप्ट आता है। इसको थोड़ा सा ध्यान से समझना, थोड़ा सा ध्यान से समझना। आप कोई भी एंगल पकड़ो, आप कोई भी एंगल पकड़ो, मान लो आपने एंगल ए पकड़ा, इसके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल आपको निकालना है। कॉरस्पॉन्डिंग Angles जो होते हैं दो होते हैं एक साथ, दो एंगल एक साथ। कौन सा होगा? ए के, देखो Transversal के लेफ्ट साइड में कुछ एंगल है और राइट साइड में कुछ एंगल है। ये लेफ्ट साइड है, ये राइट साइड है। तो अगर मैं कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल की बात करूं तो आपको अगर ए लेफ्ट साइड में है तो सिर्फ और सिर्फ लेफ्ट साइड के एंगल देखना है। इनको एक सीक्वेंस में लिख लो। ए के बाद कौन सा है? सी है। सी के बाद कौन सा है? एक्स है। एक्स के बाद कौन सा है? डब्ल्यू है। लेफ्ट साइड में कौन से एंगल है ये? अगर मुझे ए का कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल निकालना है तो इसके नेक्स्ट वाले को छोड़ के जो अगला एंगल होगा ये दोनों के दोनों कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल होंगे। तो ए और एक्स जो है ये कॉरेस्पॉन्डिंग Angles हैं बेटा। ऐसे ही अगर मुझे सी का कॉरेस्पॉन्डिंग निकालना है तो सी का कॉरेस्पॉन्डिंग क्या हो जाएगा? सी का कॉरेस्पॉन्डिंग हो जाएगा बेटा डब्ल्यू, एक छोड़ के। अब राइट साइड में कौन कौन से एंगल है? B D Y Z. Sequence में लिखो, जैसे लिखे बी डी वाई जेड, ऐसे नहीं पहले बी लिख रहे हो फिर वाई लिख रहे हो फिर जेड फिर डी, ऐसे में गड़बड़ हो जाएगा। बी डी वाई और जेड। अब बी के कॉरेस्पॉन्डिंग क्या है? बी के कॉरेस्पॉन्डिंग क्या है? नेक्स्ट वाले को छोड़ के जो अगला एंगल है, नेक्स्ट वाले को छोड़ के जो अगला एंगल है वाई। ऐसे ही डी के कॉरेस्पॉन्डिंग क्या है? नेक्स्ट वाले को वाई को छोड़ के जो अगला एंगल है कौन सा बच गया? डी के कॉरेस्पॉन्डिंग जेड बच गया। तो ये कॉरेस्पॉन्डिंग Angles होते हैं बेटा, ये कॉरेस्पॉन्डिंग Angles होते हैं। ठीक है भैया, चलो अब उसके बाद एक और टाइप आती है हमारे पास Angles की, जो कि हमारे पास होती है बेटा क्या?
जो कि हमारे पास होती है को interior angles, co interior angles. Co interior angles क्या होते हैं? को इंटीरियर एंगल्स क्या होते हैं? इनको हम कभी कभार angles on the same side of transversal भी बोलते हैं। इंटीरियर का मतलब होता है बेटा अंदर वाले एंगल्स, अंदर वाले एंगल्स। तो अंदर कौन कौन से एंगल है? सी है, एक्स है, वाई है और डी है। तो सी का को इंटीरियर क्या होगा बेटा? सेम साइड पे देखना है, सेम साइड पे अंदर वाला एंगल कौन सा है? सी के अंदर सेम साइड पे कौन सा है? एक्स है। तो सी और एक्स क्या होंगे? को इंटीरियर एंगल। ऐसे ही डी का को इंटीरियर क्या होगा? वाई होगा। डी का को इंटीरियर एंगल क्या है? वाई है। क्या भैया ए का को इंटीरियर एंगल कोई है? ए तो को इंटीरियर है ही नहीं, वो तो बाहर की तरफ है ना। तो सिर्फ ये चार एंगल अंदर वाले एंगल है, तो सी और एक्स आपस में को इंटीरियर है, डी और वाई आपस में को इंटीरियर है। ठीक है भैया, ये भी समझ में आ गया। आगे बताओ, आगे क्या है आपके पास? आगे हमारे पास है बेटा क्या? Alternate, alternate interior angle, alternate interior angle, alternate interior angle क्या होता है? ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल। अभी तक हमने सिर्फ सेम साइड के एंगल देखे थे, कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल और को इंटीरियर एंगल में हम सेम साइड में देख रहे थे, अब हमें दूसरी साइड में देखना है। सबसे पहले इंटीरियर एंगल, अंदर वाले एंगल्स की बात कर रहे हैं, तो सी का ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल क्या होगा बेटा? दूसरी तरफ देखना है लेकिन नीचे वाला, साथ वाला नहीं, नीचे वाला। ये होता है आपके पास ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल। तो सी और वाई क्या है आपस में? ऑल्टरनेट इंटीरियर। डी और एक्स क्या है आपस में? ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल। ऐसे ही बेटा ऑल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल भी होता है, ऑल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल भी होता है। क्या होता है? क्या होता है ऑल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल? मतलब जैसे ए का एक्सटीरियर क्या है दूसरी तरफ, इस साइड तो W है लेकिन दूसरी तरफ क्या है? ए का exterior angle, alternate exterior angle Z है, दूसरी तरफ क्या है? ए और Z, ठीक है। और B का ऑल्टरनेट एक्सटीरियर क्या है बेटा? W है, W। तो ये सारे के सारे एंगल्स की समझ आपको होनी चाहिए कि एक्सटीरियर एंगल क्या होता है, इंटीरियर क्या होता है, कॉरस्पॉन्डिंग क्या होता है, को इंटीरियर क्या होता है, ऑल्टरनेट इंटीरियर, ऑल्टरनेट एक्सटीरियर। अगर आपको ये एंगल समझ में आ गए तो फिर इस चैप्टर में कुछ भी नहीं है। आपको पता है कि कौन किसका कॉरस्पॉन्डिंग है, कौन किसका ऑल्टरनेट इंटीरियर है, कौन से दो को इंटीरियर हैं, तो इस चैप्टर की कहानी यहीं पे खत्म हो जाती है। अब बस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। कुछ रिलेशन भी होते हैं, वो भी बताऊंगा, पर ये अगर समझ में नहीं आया है वीडियो में थोड़ा सा पांच मिनट पीछे जाओ और समझने की कोशिश करो। ये तो सवाल है खैर।
अब इसके बाद मैं आपको कुछ कॉन्सेप्ट्स बता रहा हूं, कुछ थ्योरम्स बता रहा हूं, कुछ एग्जाम्स बता रहा हूं। सबसे पहले क्या, ये सिर्फ याद रखना, ये सिर्फ पैरेलल लाइंस में वैलिड है, सिर्फ और सिर्फ जब दो लाइंस आपस में पैरेलल है। अबे भाई पैरेलल की स्पेलिंग क्या होती है? हाँ, ये सिर्फ और सिर्फ पैरेलल लाइंस में वैलिड है, सिर्फ और सिर्फ पैरेलल लाइंस में वैलिड। ठीक है, क्या है, क्या है, अगर, अगर आपके पास, अगर आपके पास दो लाइंस पैरेलल है और वहां पे आपके पास एक Transversal है, तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स, ध्यान से सुनना, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स, एंगल्स ध्यान से सुनना, आर इक्वल। कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स हमेशा क्या होंगे, बराबर होंगे। ठीक है भैया, alternate interior angle, alternate interior angle, alternate interior angles भी हमेशा क्या होंगे, बराबर होंगे। Alternate exterior angle, alternate exterior angle वो भी क्या होंगे, हमेशा बराबर होंगे। अच्छा, फिर एक और एंगल हमने पढ़ा था को इंटीरियर एंगल, तो को इंटीरियर एंगल, को इंटीरियर एंगल, एंगल्स वो भी क्या होंगे, आपस में बराबर होंगे। अब नहीं होंगे, बराबर नहीं होंगे। को interior angles are, are always complementary to each other, supplementary, sorry, supplementary, supplementary angles, ये दोनों के दोनों हमेशा क्या होंगे, सप्लीमेंट्री एंगल्स होंगे। इसका मतलब क्या है, थोड़ा सा इसको डिकोड करो कि को इंटीरियर एंगल्स, को इंटीरियर एंगल्स का सम, का सम हमेशा 180 डिग्री होगा। को इंटीरियर एंगल्स का सम हमेशा 180 डिग्री होगा। कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स हमेशा इक्वल होंगे, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हमेशा इक्वल होंगे, ऑल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल्स हमेशा इक्वल होंगे। को इंटीरियर एंगल्स का सम सप्लीमेंट्री होगा, यानी कि इन दोनों एंगल्स का सम कितना होगा, हमेशा 180 डिग्री होगा। ये कुछ एग्जाम है भैया। क्या ये अगर आपके पास दो नॉन पैरेलल लाइंस है, जैसे ये दो नॉन पैरेलल लाइंस है, तो यहां पे जो एंगल बन रहे, क्या मैं इसको और इसको कॉरस्पॉन्डिंग एंगल बोल सकता हूं? हाँ भाई, ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स है, बट ये बराबर नहीं होंगे। ये बराबर कब होंगे? बराबर तब होंगे जब ये पैरेलल लाइंस होगी, पैरेलल लाइंस होगी, तभी ये दोनों बराबर होंगे। समझ गए? तो अगर आपके पास पैरेलल लाइंस है तभी वो ये सारे के सारे एग्जाम्स फॉलो होंगे, अदरवाइज ये एग्जाम्स फॉलो नहीं होंगे। ठीक है मेरे भाई, एक और कहानी सुन लो, मान लो ये लाइन और ये लाइन आपस में पैरेलल है। अब मैंने एक और लाइन ड्रॉ कर दी जो कि इसके पैरेलल है, तो बेटा ये वाली जो लाइन होगी ये इसके पैरेलल भी होगी। इसका मतलब क्या है, ये तीनों लाइंस आपस में पैरेलल हो जाएंगी। ठीक है, चलो अब एक सवाल है, एक सवाल है, ये सवाल अगर आपने सही तरीके से समझ लिया ना, यानी कि इसका मतलब क्या है, आपको corresponding angles, alternate interior angles, इनका बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। <clears throat> क्या कहते हैं, कहते हैं कि एल और एम पैरेलल लाइंस हैं, ये एंगल आपको दे रखा है कितना, 80 डिग्री का, तो आपको बाकी के सारे एंगल्स निकालने। बहुत बेहतरीन सवाल है, ध्यान से समझेंगे। देखो फिगर को ब्रेक कर लो, ज्योमेट्री में ना ब्रेकअप बहुत जरूरी होता है फिगर्स का, है ना। तो अगर मेरे पास ये है, अगर मेरे पास ये है, ये एंगल कितना है बेटा, ये एंगल है 80 डिग्री। अब अगर मुझे इसका कॉरस्पॉन्डिंग निकालना है, अगर मुझे इसका कॉरस्पॉन्डिंग निकालना है तो कैसे निकालूंगा बेटा, देखो इसके बाजू वाला एंगल ये है और इसका कॉरस्पॉन्डिंग क्या हो जाएगा, ये वाला एंगल हो जाएगा, तो ये भी कितना हो जाएगा, 80 डिग्री का हो जाएगा, है ना। इसके नेक्स्ट को छोड़ के दूसरा एंगल क्या होगा आपके पास, कॉरस्पॉन्डिंग होगा, तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, 80 डिग्री का, क्योंकि कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होते हैं। ठीक है भैया, बहुत अच्छी बात हो गई। अब ये बेटा ऑल्टरनेट, इसका ऑल्टरनेट इंटीरियर क्या होगा, ऑल्टरनेट इंटीरियर इधर वाला होगा तो ये भी 80 होगा। इसका ऑल्टरनेट एक्सटीरियर क्या होगा बेटा, इधर वाला होगा, तो ये भी 80 हो जाएगा। आप ऐसे भी समझ सकते हो, vertically opposite angle, vertically opposite angles, ऐसे भी समझ सकते हो। इस चैप्टर की ज्योमेट्री की यही सबसे बड़ी खासियत होती है कि वो एक तरीके से सॉल्व नहीं होता है, उसको सॉल्व करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं। हो सकता है किसी बच्चे ने ऑल्टरनेट वाला कॉन्सेप्ट ना लगाया हो, वर्टिकली ऑपोजिट, तो आप अलग-अलग कॉन्सेप्ट से लगा सकते हो, अलग-अलग कॉन्सेप्ट से कर सकते हो इसको। ठीक है भैया, ये समझ में आ गया। ठीक है, ये एंगल हमने निकाल लिया, बाकी के एंगल्स कैसे निकालेंगे, बहुत आसान है यार। देखो ये ना एक स्ट्रेट लाइन है, तो हमने पढ़ा है कि स्ट्रेट लाइन पे बनने वाले एंगल्स का सम, ये 8 है, ये 80 है, तो एंगल 8 प्लस 80, स्ट्रेट लाइन पे एंगल्स जो फॉर्म होते हैं दो, उनको क्या बोला जाता है, लीनियर पेयर एंगल्स। तो 80 को अगर मैं इधर शिफ्ट कर दूं तो 8 का वैल्यू कितना हो जाएगा, 100 डिग्री हो जाएगा, 100 डिग्री हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा बेटा, 100 डिग्री हो जाएगा। अब अगर ये 100 है तो ये भी आपके पास कितना होगा, 100 होगा। अच्छा, अब उसी तरीके से बेटा इसका ऑल्टरनेट इंटीरियर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा इसका ऑल्टरनेट इंटीरियर। अब इसके वर्टिकली ऑपोजिट क्या हो जाएगा, इसका वर्टिकली ऑपोजिट क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। बस निकाल दिया आपने सारे एंगल भाई। एंगल 1 है 80, एंगल 2 है 100, एंगल 3 है 80, एंगल 4 है 100, मैच कर लो। ठीक है जी, चलो बहुत आसान है ये सवाल, इजी होते। अब prove that if a line is perpendicular to one and the two parallel lines, one of the two parallel lines, then it is perpendicular to the other line also. कह रहे हैं कि आपके पास दो लाइंस है, आपके पास दो लाइंस है, ये दो पैरेलल लाइंस है। इन पैरेलल लाइंस में आपने एक Transversal ड्रॉ किया। कह रहे हैं कि अगर मान लो ये पहली वाली लाइन पे परपेंडिकुलर है तो आपको प्रूफ करना है कि ये दूसरी लाइन पे भी परपेंडिकुलर होगा। तो यहाँ पे आपके पास गिवन क्या है? गिवन ये है कि दो लाइंस है, एक है L एक है M, दोनों के दोनों पैरेलल है, L is parallel to M, ठीक है। बाकी आप ये लिख सकते हो ये Transversal है, नहीं भी लिखना है तो कोई दिक्कत नहीं है। ये मान लो आपके पास ए ओ बी, आपके पास एंगल ए ओ बी जो है वो कितना है बेटा? 90 डिग्री का है, 90 डिग्री का। आपको प्रूफ क्या करना है? टू प्रूव, आपको प्रूव ये करना है कि ये वाला जो एंगल होगा O X Y, O X Y, angle O X Y ये कितना हो जाएगा? 90 डिग्री का हो जाएगा। ये आपको प्रूव करना है। कैसे प्रूव करोगे, कैसे प्रूव करोगे, कैसे प्रूव करोगे? देखो बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है। आपके पास ये एंगल है, अगर मैं इसका कॉरस्पॉन्डिंग एंगल निकालूं तो ये हो जाएगा, अगर मैं इसका कॉरस्पॉन्डिंग एंगल निकालूँगा तो इसको छोड़ के, साथ वाले को छोड़ के जो अगला होगा ये होगा। तो यानी कि क्या है आपके पास, एंगल ओ एक्स वाई जो है वो किसके बराबर है? एंगल ए ओ बी के। काय को कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स, आप लोग सी ए मत लिखना, आप लोग पूरा नाम लिखना कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स। तो एंगल ओ एक्स वाई जो होगा वो बेटा कितना हो जाएगा? 90 डिग्री। इसका मतलब क्या है, ये लाइन इस पे भी पैरेलल है, परपेंडिकुलर है। यही तो प्रूफ करना है, यही तो प्रूफ करना है, ठीक है जी। चलो अगला सवाल, बहुत बेहतरीन सवाल है। कह रहे हैं कि PQ is parallel to RS, PQ और RS आपस में पैरेलल है। एंगल एम ओ एक्स ओ, ये वाला एंगल 135 डिग्री दे रखा है, ये इतना दे रखा है। ये वाली लाइन एक्चुअल में है नहीं, A B, A B actual में है नहीं, है ना। ये फिगर आपके पास बस इतना ही था, ये ए बी आपके पास कंस्ट्रक्शन करनी है आपको। तो यहाँ पे आपके पास गिवन क्या है, यहाँ पे आपके पास गिवन ये है, अच्छा फिगर दे रखा है, ठीक है, फिगर दे रखा है तो फिर ठीक है। गिवन ये है कि PQ is parallel to RS, PQ is parallel to RS, angle M X Q, angle M X Q कितना है बेटा? 135 डिग्री है, 135 डिग्री है। And angle M Y R, and angle M Y R कितना है बेटा? 40 डिग्री है, 40 डिग्री। सो, आपके पास X M Y, X M Y यानी कि ये पूरा का पूरा एंगल आपको निकालना है, ये पूरा का पूरा एंगल आपको निकालना है। तो बेटा इस फिगर में ना यहाँ पे आ, मतलब आ, इनको ऐसा लिखना नहीं चाहिए था, इन फिगर अगर ऐसा लिखा है तो A B parallel to this ये बताना चाहिए था। तो ये फिगर ना आपके पास ए बी लाइन होती नहीं है जनरली। अब आपको प्रूव क्या करना है, प्रूव ये करना है, प्रूव क्या मतलब निकालना है इसका वैल्यू, एक्स एम वाई का वैल्यू निकालना। यहाँ पे बेटा एक छोटी सी कंस्ट्रक्शन हुई है, कंस्ट्रक्शन क्या हुई है, कंस्ट्रक्शन आपने draw A B, A B एक लाइन ड्रॉ की है, A B through M, through M and AB is parallel to AB is parallel to PQ as well as AB is parallel to RS। आपने अपनी मर्जी से एक कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन की यही खासियत होती है, आप अपनी मर्जी से कुछ भी कंस्ट्रक्शन कर दो, कुछ भी। यहाँ पे ऐसे निकालने का मन कर रहा है ये निकाल लो, जो आपका दिल करता है कंस्ट्रक्शन में आप वो करो। तो आपने एक लाइन ड्रॉ करी है AB M point से, एंड AB जो है वो बेटा पैरेलल है PQ के और RS के। ठीक है बेटा, चलो अब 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 मैंने ये माना, मैंने ये माना अपने इस वाले एंगल को, इस वाले एंगल को, सिर्फ इधर वाले एंगल को, इधर वाले एंगल को x मान लेता हूं। तो अगर मैं बात करूं ऊपर वाली लाइंस की, ऐसे ऐसे थोड़ा आगे तक खींच लेते, ये 135 है बेटा, ये x है, इन दोनों एंगल्स का सम, इन दोनों एंगल्स का सम x और 135, क्या ये को इंटीरियर एंगल्स नहीं है? क्या ये को इंटीरियर एंगल्स नहीं है? Angles on the same side of transversal. आप बोलोगे भैया बिल्कुल है, तो इन दोनों का सम कितना है? 180 डिग्री। क्या है ये? को इंटीरियर एंगल। ठीक है जी, ठीक है। 135 को इधर शिफ्ट कर दूंगा तो x is equals to 180 minus 135, तो 130 में सब्ट्रैक्ट करूंगा 50 और फिर 5 और कर दो तो 45 हो जाएगा। तो x की वैल्यू आ गई आपके पास 45 डिग्री। क्या हमें x निकालना है? नहीं, हमें तो कुछ और निकालना है ना, कोई बात नहीं, वो भी निकालेंगे। इधर नीचे वाले एंगल को मैंने क्या मान लिया, y। अब ये नीचे वाली दोनों लाइंस देखो, बस ये इस तरीके से है, इस तरीके से। बेटा ये वाला एंगल 40 डिग्री का है तो ये y भी 40 डिग्री का नहीं होगा। क्या ये ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स नहीं है? आप बोलोगे भैया कमाल कर दिया आपने तो, y is equals to 40 degree क्यों? क्योंकि ये ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स है। कृपया करके ए आई ए मत लिखना अपने एग्जाम में, आप पूरा लिखना, ठीक है। तो y भी आ गया 40 डिग्री पर, भैया हमें तो ये पूरा का पूरा एंगल निकालना था, हमें तो x m y निकालना है, जो कि क्या है, x प्लस वाई के बराबर है। अब x आपके पास कितना है बेटा, 45 है, और y कितना है आपके पास, 40 है, और ये कितना हो जाएगा, 85 डिग्री, 85 डिग्री। ठीक है भाई, चलो अब बात करते हैं इसकी, अब बात करते हैं इस सवाल की। अगर ए बी, अगर ए बी पैरेलल है बेटा सी डी के, अगर ए बी पैरेलल है सी डी के, अगर ए बी पैरेलल है सी डी के और सी डी पैरेलल है ई एफ के, तो ई ए परपेंडिकुलर होना चाहिए ए बी पे। If B E F is 55 degree, then what will be the value of X, Y and Z? X, Y और Z की वैल्यू आपको निकालनी है।
आओ समझते हैं कैसे करोगे। बहुत आसान है, बहुत आसान है, आपको एक एक करके देखना है, आपको एक एक करके देखना है। कैसे देखोगे भैया? सबसे पहले ये जो हमारी पहली वाली लाइन है ए बी, इसको देख लेते हैं, और आखिरी वाली जो लाइन है, आखिरी वाली जो लाइन है ई एफ, इन दोनों को देख लेते हैं। अब यहां से लेके यहां तक एक लाइन है, ये वाला एंगल बेटा 90 डिग्री का है, तो ये पूरा का पूरा एंगल क्या होगा? ये पूरा का पूरा एंगल, ये पूरा का पूरा एंगल क्या है बेटा? ये पूरा का पूरा एंगल है z plus fifty five degree. और अगर मैं देखूं, अगर ये दोनों लाइंस पैरेलल हैं आपस में और ये Transversal का काम कर रहा है, तो ये angles on the same side of transversal है, या फिर को इंटीरियर एंगल बोल सकते हो। यानी कि z plus fifty five किसके बराबर होगा बेटा? 90 डिग्री के। क्यों? क्योंकि ये को इंटीरियर एंगल्स है, को इंटीरियर एंगल्स। 95, 55 को अगर मैं उधर शिफ्ट करूं तो z is equals to 90 minus fifty five, जो कि हो जाएगा आपके पास 45 डिग्री, 45 डिग्री, 45 कह रहा हूं, 45 ही होगा ना, 35 सॉरी। तो z की वैल्यू कितनी आ गई है आपके पास? 35। वाओ भैया कमाल कर दिया ये तो। अब उसके आगे क्या करें? बहुत सारे बच्चे सोचेंगे कि z और y ऑल्टरनेट एंगल्स है। ऑल्टरनेट एंगल्स ये नहीं है बेटा, अभी बताता हूं क्यों। इसको थोड़ा सा रब कर देते हैं, है ना, इसको थोड़ा सा रब कर लेते हैं, आ जाओ। अब आप क्या करो, अब आप अपना ये पहला वाला लाइन ए बी और दूसरा बीच वाला लाइन, इसको, इन दोनों को देखो तो ये ऐसा जा रहा है कुछ। यहां पे एंगल x है बेटा, यहां पे एंगल y है। एंगल x और y के बीच में क्या रिलेशन है? अगर मैं देखूं सेम साइड पे है, एक ही तरफ है, y के नेक्स्ट एंगल कौन सा है? ये वाला, उसको छोड़ के अगला एंगल है x। तो हमने पढ़ा है कि ऐसे एंगल्स को क्या बोला जाता है? ऐसे एंगल्स को बोला जाता है कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स, और ये दोनों के दोनों आपस में क्या है? बराबर हैं। ठीक है भैया, x और y बराबर आ गए, ठीक है, ये भी समझ में आ गया। ठीक है, अब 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 देखो अब क्या है। अब आपने अपना ये बीच वाला लाइन और ये लास्ट वाला लाइन देखना है। इस तरीके से है कहानी, इस तरीके से। यहां पे y है बेटा, यहां पे 55 है, 55 डिग्री है। अच्छा इधर वाला एंगल अगर मैं 90 मानूं तो ये पूरा का पूरा एंगल, ये पूरा का पूरा एंगल क्या है? 90 प्लस z है, क्योंकि इस तरीके से यहां पे z है तो ये पूरा एंगल क्या होगा? 90 प्लस z होगा। अब y और 55, y और 55 के बीच में क्या रिलेशन है? Y और 55 को इंटीरियर एंगल्स है बेटा, को इंटीरियर एंगल्स, तो इन दोनों का सम कितना होगा? 180 डिग्री, क्योंकि ये को इंटीरियर एंगल्स हैं, क्योंकि ये को इंटीरियर एंगल्स हैं। 55 को उधर शिफ्ट करो तो y का वैल्यू आ जाएगा 180 माइनस 55, और ये मेरे पास आ जाएगा पचास, एक सौ तीस, पच्चीस, Y का वैल्यू आ गया कितना, 125, तो x भी कितना आ जाएगा, क्योंकि y के बराबर है तो 125। देखो बहुत आसान है, फिगर्स को अगर आपने ब्रेक करना सीख लिया तो आप चीजों को इजीली सॉल्व कर सकते हो। Geometry is all about breakup of figures, figures का ब्रेकअप करना है। If a transversal intersect two lines such that the bisectors of a pair of corresponding angles are parallel, then prove that two lines are parallel. Wow, क्या कहता है ये, ये क्या कहता है, ये क्या कहता है, ये क्या कहता है, ध्यान से सुनना। अच्छा एक चीज मुझे याद आ गई, एक चीज मुझे याद आ गई, यहाँ पे, यहाँ पे मुझे एक चीज याद आ गई जहां पे हमने वो एग्जाम्स पढ़े थे, ये, ये एग्जाम्स हैं हमारे पास, ठीक है। अच्छा अगर कहीं पे आपके पास कॉरस्पॉन्डिंग Angles इक्वल हो जाएं, अगर कहीं पे कॉरस्पॉन्डिंग Angles इक्वल है, इसको मैं हिंदी में लिख लेता हूं, अगर, अगर कॉरस्पॉन्डिंग Angles या फिर ऑल्टरनेट इंटीरियर Angles या फिर alternate exterior angles, alternate exterior angles equal हैं, इक्वल हैं, इक्वल हैं, तो दो लाइंस, दो लाइंस जिसपे ये बन रहे होंगे, दो लाइंस पैरेलल होगी, पैरेलल होगी। अगर आपके पास corresponding angles, alternate interior angles या फिर ऑल्टरनेट एक्सटीरियर Angles बराबर है तो दोनों लाइंस आपस में क्या होंगी, पैरेलल होंगी। मान लो ये एक लाइन ये है, एक लाइन ये है, ये Transversal है, मान लो ये एंगल और ये एंगल बराबर है, तो अगर कॉरस्पॉन्डिंग Angles इक्वल है तो ये दोनों लाइंस क्या हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगी। यहां पे था कि अगर दो लाइंस पैरेलल है तो कॉरस्पॉन्डिंग Angles इक्वल है। अब ये इसका कन्वर्स है, कन्वर्स यानी कि इसका उल्टा है कि अगर कॉरस्पॉन्डिंग Angles इक्वल है तो दोनों लाइंस पैरेलल है। भैया कोई इंटीरियर एंगल बुरा मान रहा है, ऐसा करोगे तो इसका भी तो कुछ करना पड़ेगा ना। तो कहीं पे अगर, अगर को इंटीरियर Angles, को इंटीरियर Angles का सम 180 डिग्री है, 180 डिग्री है, तो दो लाइंस पैरेलल हैं, तो दो लाइंस पैरेलल है। ठीक है भाई, तो ये चीज है। चलो आ जाओ, आ जाओ। If a transversal intersects two lines such that the bisector of a pair of corresponding angles are parallel, then prove that two lines are parallel. क्या कहता है? कहता है क्या? कहता है क्या? मान लो आपके पास दो लाइंस है, एक लाइन ये है, एक लाइन ये है।
इन दोनों के बीच में ये क्या है, Transversal है। कहता है क्या, ध्यान से समझना, ध्यान से। If a transversal intersect two lines such that the bisector of the pair of corresponding angles, इन दोनों लाइंस के ये कॉरस्पॉन्डिंग Angles है। बहुत सारे बच्चों को लगता है कॉरस्पॉन्डिंग Angles तभी बनते हैं जब लाइंस पैरेलल होती है। नहीं भाई, ये दोनों लाइंस अगर पैरेलल है या नहीं है, इन दोनों को कॉरस्पॉन्डिंग एंगल ही बोलेंगे। अब इन दोनों लाइंस के ये जो कॉरस्पॉन्डिंग Angles है और यहां से इनके जो बाइसेक्टर है, इन कॉरस्पॉन्डिंग Angles के जो बाइसेक्टर है, ये दोनों आपस में पैरेलल है। क्या भैया कुछ समझ नहीं आ रहा, फिर से समझो। मान लो ये दो लाइंस है, एल और एम, ये दो लाइंस है, एन एक Transversal है, ये ओ है, ये ए है, ये एक्स है, ये वाई है। अब समझो क्या है गिवन, क्या है गिवन, क्या है गिवन ये है, गिवन ये है कि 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 O A and X Y, X Y are the angle bisector. ये दोनों के दोनों क्या है, एंगल बाइसेक्टर है, एंगल बाइसेक्टर है। एंगल बाइसेक्टर का क्या मतलब होता है भैया? एंगल बाइसेक्टर का मतलब होता है कि दो Angles को जो बराबर में बांट दे, ये अगर x है तो ये भी x हो जाएगा, ये अगर y है तो ये भी कितना हो जाएगा y। तो एंगल बाइसेक्टर का मतलब होता है जो आपके Angles को दो बराबर हिस्सों में बांट दे, दो बराबर हिस्सों में बांट दे। ठीक है भैया, समझ में आ गया। करना क्या है हमें, करना क्या है हमें, हमें प्रूफ ये करना है, हमें प्रूफ, अच्छा ये भी है, फिर ये भी है कि ओ ए जो है वो पैरेलल है बेटा किसके, एक्स वाई के। उसने बोला है कि ये जो बाइसेक्टर्स है ये आपस में पैरेलल है। ठीक है, हमें प्रूफ ये करना है कि एल और एम आपस में पैरेलल है। अब दो लाइंस आपस में पैरेलल कैसे होंगी, कैसे सोचोगे यार? अभी अभी भैया ने बताया अगर कहीं पे कॉरस्पॉन्डिंग Angles इक्वल हो जाए तो दो लाइंस पैरेलल होगी, ऑल्टरनेट इंटीरियर Angles इक्वल हो जाए तो पैरेलल होंगी, ऑल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल इक्वल हो जाए तो पैरेलल होंगी, या फिर कोई इंटीरियर Angles का सम अगर 180 डिग्री हो तो दोनों लाइंस पैरेलल होंगी। ठीक है, तो इनमें से ही मुझे कुछ सोचना है, इनमें से ही मुझे कुछ सोचना है। अब बेटा अगर मैं अपना इस वाली लाइन को देखूं और इस वाली लाइन को देखूं, देखो यहां पे अलग से बना देते हैं, यहां पे ऐसे अलग से, और ये क्या है, Transversal है। तो इधर ऊपर वाला क्या है बेटा, एक्स है, मैं बस ऊपर वाले एंगल को देख रहा हूं, इस वाले एंगल को नहीं देख रहा ये, और इधर ऊपर वाला क्या है, वाई है। तो ये दोनों लाइंस हमने बोला है कि ये दोनों लाइंस पैरेलल है। अगर ओ ए पैरेलल है बेटा एक्स वाई के, अगर ओ ए पैरेलल है एक्स वाई के, तो क्या मैं ये बोल सकता हूं एक्स और वाई कॉरस्पॉन्डिंग Angles हैं? एक्स और वाई कॉरस्पॉन्डिंग Angles है तो बराबर होंगे। ठीक है भैया, मैंने क्या किया, मैंने टू से इधर मल्टीप्लाई किया और मैंने इधर भी टू से मल्टीप्लाई कर दिया दोनों तरफ।
टू से मल्टीप्लाई कर दिया। अब टू से मल्टीप्लाई करने के बाद इसको नाम दे देते हैं सी ओ डी और इसको दे देते हैं डब्ल्यू एक्स जेड। तो अगर मैं टू एक्स देखूं, angle x plus x two x, ये कौन सा एंगल होगा बेटा? ये एंगल है आपके पास एंगल सी ओ डी, और इधर जो एंगल है टू वाई, ये एंगल कौन सा है बेटा? W X Z, angle W X Z. तो ये दोनों के दोनों एंगल्स, ये दोनों के दोनों एंगल्स आपस में बराबर हैं। अगर ये दोनों एंगल्स आपस में बराबर हैं, अगर ये दोनों एंगल्स आपस में बराबर हैं तो आपके पास ये दोनों के दोनों क्या है? कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स है। देखो ये दो लाइंस थी आपके पास, ये दो लाइंस थी, ये आपके पास टू एक्स है, ये आपके पास टू वाई है, तो दोनों के दोनों क्या है? कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स। अगर कहीं पे कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स बराबर हैं, अगर कहीं पे कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स बराबर हैं, therefore L is parallel to M, क्योंकि हमने पढ़ा है अगर कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होंगे तो लाइंस पैरेलल हो जाएगी। ठीक है, ठीक है भैया, आपकी बात मान लेते हैं। अब ये बहुत बेहतरीन सवाल है, लास्ट दो क्वेश्चन रह गए हैं, बहुत बढ़िया बढ़िया। देखो आपको x की वैल्यू निकालनी है इसमें, <clears throat> ए बी सी एक्स की वैल्यू क्या करना है इसमें? इसमें सबसे पहले एक कंस्ट्रक्शन करनी है आपको यहां से, मतलब गिवन वगैरह अब आप लोग लिख लोगे, मैं बस एक कंस्ट्रक्शन कर लेता हूं। आ, ये लिख लो आप एक्स वाई। आपने क्या किया, आपने एक लाइन ड्रॉ करी, कंस्ट्रक्शन में क्या लिखना आपको, draw X Y which is parallel to O A as well as X Y should be parallel to C D. ये जो एक्स वाई है इस ओ ए के भी पैरेलल होगा और इसके भी पैरेलल होगा, ठीक है ना, इसके भी पैरेलल होगा। अब अगर मैं यहां वाले एंगल को अपना ए मान लूं तो ओ ए जो है वो पैरेलल है बेटा किसके, एक्स बी के, एक्स बी के। ओ ए जो है वो पैरेलल है बेटा किसके, एक्स बी के। तो इन दोनों एंगल्स, दोनों के दोनों ऑल्टरनेट को इंटीरियर एंगल्स है, इन दोनों एंगल्स का सम कितना होगा, 180 डिग्री। क्या है ये, को इंटीरियर एंगल्स, को इंटीरियर एंगल्स। तो 110 को अगर मैं इधर शिफ्ट करूं तो एंगल ए का वैल्यू हो जाएगा 180 माइनस 110 यानी कि एक सेवेंटी डिग्री, 70 डिग्री। ठीक है, आगे, आगे क्या है, आगे आपके पास है बेटा ये एंगल और इधर वाला क्या है, बी, है ना। तो ये दोनों के दोनों सी डी जो है वो पैरेलल है बेटा किसके, बी एक्स के, या बी वाई, वाई है उधर, ठीक है, वो वाई है, ठीक है। तो एंगल बी प्लस 130 डिग्री, ये दोनों के दोनों एंगल्स भी क्या होंगे, ये दोनों के दोनों एंगल्स भी क्या होंगे, 180 डिग्री के एंगल्स होंगे। क्यों, क्यों 180 डिग्री के हैं, क्योंकि ये दोनों के दोनों एंगल्स का सम भी, ये दोनों के दोनों एंगल्स भी क्या है, को इंटीरियर एंगल्स हैं, ठीक है। तो एंगल बी का वैल्यू कितना हो जाएगा, 180 माइनस 130 यानी कि 100 और सॉरी सिर्फ और सिर्फ 50 डिग्री। तो ये कितना हो जाएगा 50 डिग्री। तो यानी कि ये 50 है, ये कितना है 70 है। अब यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन पे बनने वाले सभी एंगल्स का सम कितना होता है बेटा 180 होता है। तो 70 प्लस एक्स प्लस 50 180, 70 plus 50 120 plus x is equals to 180। तो 120 को उधर शिफ्ट करोगे तो x is equals to 180 minus 120 यानी कि 60 डिग्री। तो x का वैल्यू कितना आ गया 60 डिग्री आ गया। ठीक है भाई, चल आ जाओ अगला सवाल, अगला सवाल, अगला सवाल। अगर ए बी पैरेलल है बेटा सी डी के, अगर ये ए बी पैरेलल है सी डी के, सी डी को थोड़ा पीछे तक एक्सटेंड करो, सी डी को थोड़ा पीछे तक एक्सटेंड करो, ऐसे सी डी को थोड़ा पीछे तक एक्सटेंड करो, ठीक है। तो आपको एंगल ए ओ सी की वैल्यू निकालनी है, ए ओ सी ये वाला एंगल निकालना है आपको, ये वाला एंगल निकालना है आपको। ये एंगल कितना है एक्स है, कैसे निकाल, देखो बेटा ये 60 डिग्री है तो ये वाला एंगल भी कितना हो जाएगा 60 डिग्री का हो जाएगा कॉरस्पॉन्डिंग एंगल से। ठीक है भैया, मान लिया आपकी बात भाई, यहाँ पे तो एंगल सम प्रॉपर्टी लगेगी। चलो ठीक है, मतलब यार इसको हम पैरेलल लाइन वाले कॉन्सेप्ट से भी कर सकते हैं, बट यहाँ पे एंगल सम प्रॉपर्टी ज़्यादा इजी लगेगा, जो कि हम पढ़ने वाले थे नेक्स्ट क्लास में। तो चलो मैं बता देता हूँ, यहीं पे बता देता हूँ उसको। मतलब आप ऊपर से एक लाइन ड्रॉ करके भी निकाल सकते हो इसको, है ना। ये एंगल आपके पास कितना हो जाएगा, अगर 110 है तो लीनियर पेयर एंगल से, तो ये इधर वाला कितना हो जाएगा 70 हो जाएगा, 180 से माइनस करोगे। अब ट्राइंगल के तीनों, ये ट्राइंगल फॉर्म हो रहा है ना, ट्राइंगल के अंदर तीन एंगल्स का सम क्या होता है, जो हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तीनों एंगल्स का सम कितना होता है 180 डिग्री, इससे बोला जाता है angle sum property, angle sum property. तो x ये हो जाएगा 130 इज इक्वल्स टू 180, तो x का वैल्यू आ जाएगा आपके पास 180 माइनस 130 यानी कि 50 डिग्री, 50 डिग्री। तो x का वैल्यू आ गया आपके पास 50 डिग्री। ऐसे जो मैं बोल रहा था ना आपको, ऐसे ऊपर से लाइन करके भी कर लेते, बट बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, एंगल सम प्रॉपर्टी ज़्यादा इजी। समझ में आया तो ठीक है, नहीं तो फिर कोई बात नहीं, नेक्स्ट क्लास में तो हमने पढ़ना ही है वो। ये अब आप लोगों का होमवर्क क्वेश्चन है, इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर देना, इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, आपको एंगल एक्स की वैल्यू निकालनी है, ठीक है जी। So yes guys, this is all about for this session. I hope आप लोगों ने एंजॉय किया होगा आज का सेशन। मेक श्योर कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि सही टाइम पे रेलेवेंट जानकारी आप लोगों को मिले, ठीक है जी। So thank you so much, tata, bye bye.